हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज का हमारा ये लेक्चर आपके चैप्टर सेकंड का सेकंड लेक्चर होने वाला है। आशा करते हैं डियर स्टूडेंट्स कि आप लोगों ने इस चैप्टर का जो फर्स्ट लेक्चर था उसको ज़रूर से ज़रूर देखा होगा। अगर डियर स्टूडेंट्स फर्स्ट लेक्चर को आप लोगों ने नहीं देखा है तो ये लेक्चर आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। इसलिए डियर स्टूडेंट्स मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि पहले इस चैप्टर का फर्स्ट लेक्चर आप लोग देख लीजिए, देन आप इस लेक्चर को कंटिन्यू करिए, जिससे आपको बेहतर तरीके से समझ में आ सके। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस लेक्चर के डिस्क्रिप्शन में उस फर्स्ट लेक्चर का लिंक रहेगा, साथ ही साथ चैनल पे प्लेलिस्ट भी मैं आपको बना करके दूंगा, तो वहां से आप लोग जा करके फर्स्ट लेक्चर को देखिए, फिर सेकंड पर कंटिन्यू करिए। डियर स्टूडेंट्स, अगर आपने फर्स्ट लेक्चर को देखा है तो प्रीवियस लेक्चर में आपको याद हुआ कि मैंने आपको प्रारंभिक पंक्ति और प्रारंभिक स्तंभ संक्रिया के बारे में बताया था। Elementary row and elementary column operation क्या होता है ये हम लोगों ने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया था। वहां पर डियर स्टूडेंट्स हम लोगों ने सीखा था कि एलिमेंट्री रो ऑपरेशन जो होता है वो किसी आव्यूह के रो में किया जाने वाला ऑपरेशन होता है और वो थ्री टाइप्स का होता है। फर्स्ट आपको सिखाया गया था किसी रो को किसी दूसरे रो में इंटरचेंज हम कर सकते हैं और उसको किस नोटेशन से हम रिप्रेजेंट करते हैं, ये सब हमने वहां पर डिस्कस किया था। सेकंड आपको बताया गया था डियर स्टूडेंट्स कि किसी रो को किसी कांस्टेंट, नॉन जीरो कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। थर्ड हमने आप लोगों को डियर स्टूडेंट्स बताया था किसी रो में किसी पर्टिकुलर कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करके उसके अलग वाले रो में ऐड या सब्ट्रैक्ट हम कर सकते हैं। यही थ्री की थ्री वर्क्स हम लोग कॉलम में भी कर सकते हैं, ऐसा प्रीवियस लेक्चर में हम लोगों ने डिस्कस किया था। तो वहां पर आपके माइंड में ये डाउट जरूर से जरूर आया होगा कि सर ये जो elementary row elementary column operation आप हमें बता रहे हैं इसका यूज कहाँ होने वाला है। तो डियर स्टूडेंट्स आज के इस लेक्चर में हम लोग उसका फर्स्ट यूज करने वाले हैं एलिमेंट्री रो और एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन का। डियर स्टूडेंट्स, एलिमेंट्री रो और एलिमेंट्री कॉलम के दो एप्लीकेशंस आपके सिलेबस में है, दो यूज आपके सिलेबस में है। फर्स्ट है डियर स्टूडेंट्स कि दिए गए मैट्रिक्स को, दिए गए आव्यूह को उच्च त्रिभुजीय या निम्न त्रिभुजीय आव्यूह में परिवर्तित करना, जिसको आप लोग अपर ट्रायंगुलर या लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स कहते हैं। दूसरा होता है डियर स्टूडेंट्स प्रारंभिक संक्रिया का प्रयोग करते हुए, प्रारंभिक रूपांतरण का प्रयोग करते हुए किसी भी दिए गए मैट्रिक्स का इनवर्स फाइंड करना। ठीक है, इनवर्स का मतलब समझते हैं ना, व्युत्क्रम आव्यूह में प्राप्त करना। ये दो चीजें आपके सिलेबस में हैं। तो फर्स्ट आज के इस लेक्चर में हम लोग सीखेंगे, आज हम लोग सीखेंगे कि प्रारंभिक पंक्ति और प्रारंभिक स्तंभ संक्रिया का कर, यूज करते हुए कैसे हम किसी दिए गए त्रिभुज को उच्च त्रिभुजीय या निम्न त्रिभुजीय त्रिभुज आव्यूह में परिवर्तित करते हैं। एक बार डियर स्टूडेंट थोड़ा सा रिकॉल कर लेते हैं, आपको पढ़ाया गया फर्स्ट चैप्टर में कि उच्च त्रिभुजीय आव्यूह क्या होता है। ध्यान देना, उच्च त्रिभुजीय आव्यूह आपको याद जरूर होगा, लेकिन थोड़ा सा रिकॉल कर लें, जिसको डियर स्टूडेंट्स हम लोग इंग्लिश में बोला करते हैं अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। ध्यान देना, upper triangular matrix, upper triangular matrix. इसमें आपको बताया गया था डियर स्टूडेंट्स कि ये जो होता है एक ऐसा वर्ग आव्यूह होता है जिसके इधर डायगोनल एलिमेंट्स के नीचे के जो एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, वो क्या होते हैं, जीरो होते हैं। तो ये देखो डायगोनल एलिमेंट्स जो हैं, डायगोनल यही था, अब इसके नीचे के जो थ्री एलिमेंट्स है डियर स्टूडेंट्स वो क्या हो गए हैं, जीरो हो गए हैं। तो उस सिचुएशन में ये क्या कहलाता है, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स कहलाता है, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स कहलाता है। ऐसा हम लोग फर्स्ट चैप्टर में डिस्कस किए हैं, क्योंकि इसमें देखो ऊपर की साइड एक ट्रायंगल बनता हुआ नजर आता है, एक त्रिभुज बनता हुआ नजर आता है, ऊपर बनता है, इसलिए इसको उच्च त्रिभुज या आव्यूह या अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स कहते हैं। कई बार ये पूछा भी गया है डेफिनेशन में कि what is upper triangular matrix, तो आप बताएंगे ऐसा मैट्रिक्स, ऐसा वर्ग आव्यूह जिसके मुख्य विकर्ण के नीचे के सभी अवयव क्या हो, जीरो हो, ऊपर के जीरो ना हो, उसे उच्च त्रिभुजीय या अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स के नाम से हम लोग जानते हैं। अब इसी तरीके से डियर स्टूडेंट्स निम्न त्रिभुजीय आव्यूह भी होता है, निम्न त्रिभुजीय आव्यूह, ठीक है। इस निम्न त्रिभुजीय आव्यूह को डियर स्टूडेंट्स अगर हम इंग्लिश में बोलें तो इसको हम बोलेंगे लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। क्या बोलेंगे, लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स। ये जस्ट इसी का अपोजिट होगा। इसमें डियर स्टूडेंट्स ऊपर ट्रायंगल बनता है, इसमें नीचे ट्रायंगल बनता है। देखिए कैसे, जैसे कोई मैट्रिक्स लिख लिए, वन लिखे, फाइव लिखे, सेवन, अब यहाँ जीरो, यहाँ फाइव, यहाँ वन, टू, यहाँ क्या होगा, जीरो होगा, यहाँ फाइव होगा और यहाँ नाइन होगा। अब देखिए ध्यान से, नहीं यहाँ पर भी क्या होगा, जीरो। ये आपका क्या है, लीडिंग डायगोनल है, मुख्य विकर्ण है। इस मुख्य विकर्ण के जो ऊपर के एलिमेंट्स हैं, ऊपर के जो अवयव हैं वो क्या है, जीरो है। और नीचे अगर आप देखेंगे, यहाँ लोअर पार्ट इसका देखेंगे तो यहाँ पर एक ट्रायंगल आपको बनता हुआ नजर आ रहा होगा, त्रिभुज। तो त्रिभुज कहाँ बन रहा है, नीचे बन रहा है, इसलिए यह एक निम्न त्रिभुजीय आव्यूह है या लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है। तो कहने का मतलब यह है कि ऐसा वर्ग, अब देखो ऐसा कहाँ हो सकता है, केवल स्क्वायर मैट्रिक्स में ही हो सकता है, वर्ग आव्यूह में ही हो सकता है, क्योंकि वर्ग आव्यूह में ही मुख्य विकर्ण होते हैं और किसी आव्यूह में मुख्य विकर्ण होता ही नहीं है। तो इसी में ये upper triangular lower triangular matrix होता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स और लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स क्या होता है। समझ में तो आपको पहले से ही आया था, मैं पहले ही आपको इसको सिखा चुका हूं, बट आज मैंने इसको रिकॉल इसलिए किया क्योंकि अभी हम जो क्वेश्चंस करने वाले हैं, जो एप्लीकेशन हम लोग सीखने वाले हैं, किसका, elementary row and elementary column operation का, वहां पर ये यूज होने वाला। आइए एक छोटा सा क्वेश्चन करते हैं, इसका एप्लीकेशन में बढ़ते हैं और आपको समझाते हैं।
ठीक है, देखिए डियर स्टूडेंट्स, फर्स्ट क्वेश्चन या आप कह सकते हैं टाइप फर्स्ट आप करिएगा। टाइप फर्स्ट के जो क्वेश्चंस आएंगे वो देखिए क्या आएंगे। आपको एक मैट्रिक्स दिया होगा, ठीक है, प्रारंभिक रूपांतरण से, जैसे हमें एक आव्यूह दिया है ए, एक मैट्रिक्स ए गिवन है हमें, वो कौन है, वन टू, ठीक है, थ्री टू फाइव वन, उसके बाद थ्री सेवन टू। ये आपके पास एक मैट्रिक्स है one two three two five one three two से, थ्री सेवन टू। ये आपके पास एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, ठीक है। अब क्वेश्चन ये है कि हमें इसको क्या करना है डियर स्टूडेंट्स, उच्च त्रिभुजीय आव्यूह, इसको हमें उच्च त्रिभुजीय आव्यूह, ध्यान देना, इसे हमें उच्च त्रिभुजीय आव्यूह, जिसको हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, ध्यान देना सभी लोग, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, ठीक है। अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में इसे हमें क्या करना है, कन्वर्ट करना है। लेकिन कन्वर्ट कैसे करना है, कैसे कन्वर्ट करना है डियर स्टूडेंट्स, हमें कन्वर्ट करना है एलिमेंट्री ऑपरेशन का यूज करते हुए। अब आपको पता है कि एलिमेंट्री ऑपरेशन दो होंगे, एक ई आर ओ होगा एलिमेंट्री रो ऑपरेशन, एक ई सी ओ होगा मींस एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन। तो ध्यान रखिएगा, जब किसी भी क्वेश्चन में आप एलिमेंट्री रो ऑपरेशन का यूज करेंगे तो कॉलम का नहीं करेंगे, और कॉलम का करेंगे तो रो का नहीं करेंगे। मींस किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करते समय या तो आप एलिमेंट्री रो ऑपरेशन यूज करिएगा या तो एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन यूज करिएगा, दोनों में से कोई भी आप कर सकते हैं, लेकिन दोनों ऑपरेशन एक साथ यूज मत करिएगा, नहीं तो आप परेशान हो जाएंगे और रिजल्ट नहीं है, क्योंकि एक बार में एक ही ऑपरेशन किया जाता है। अब किसी किसी पर्टिकुलर क्वेश्चन में यह लिख करके आ जाता है कि यहाँ पर एलिमेंट्री रो ऑपरेशन का यूज करके ही इसको सॉल्व करिए, तो अलग बात है। जैसे अभी हमें क्या करना है, इसको उच्च त्रिभुजीय बनाना है। अब उच्च त्रिभुजीय बनाने का मतलब क्या है, ध्यान समझिए आप लोग, सभी लोग ध्यान देना डियर स्टूडेंट्स। ये देखिए, ये आपको क्या दिख रहा है, ये आपको दिख रहा है इसका लीडिंग डायगोनल, ठीक। अब इसकी लीडिंग डायगोनल के ऊपर के एलिमेंट्स तो बरकरार रहेंगे, ये, ये और ये, देख रहे हैं, ये थ्री एलिमेंट्स को हमें क्या करना है डियर स्टूडेंट्स, जीरो बनाना है। इन थ्री एलिमेंट्स को हमें क्या करना, जीरो बनाना है, ये, ये और ये। ये एलिमेंट्स अगर जीरो हो जाएंगे तो हमें जो, अ, मिलेगा मैट्रिक्स जो मिलेगा वो अपर ट्रायंगुलर हो जाएगा। अब करेंगे कैसे, आइए समझते हैं। एलिमेंट्री रो ऑपरेशन का यूज करेंगे। सोल्यूशन ध्यान से सभी लोग समझते चलिएगा। सबसे पहले एक एक एलिमेंट को टारगेट करोगे, ये आपको जीरो बनाना है। अब ये जीरो कैसे हो सकता है, अगर इस आर वन को टू से मल्टीप्लाई करके are to में से सब्ट्रैक्ट कर देते यहाँ जीरो आ जाएगा। देखो एक एक एलिमेंट पे फोकस करिएगा। प्रोसेस स्टूडेंट्स को थोड़ी सी टफ लगती है, लेकिन हमारी बात को आप सीखते चलेंगे, सुनते चलेंगे तो आपको आसानी से सबको समझ में आ जाएगा। देखो मैं क्या करने वाला हूं, यहां देखिएगा, बाई मैं यहां लिखूंगा, ध्यान देना डियर स्टूडेंट्स, are to change करूंगा R two minus two R one, ध्यान देना आर टू में से आर वन सब्ट्रैक्ट करेंगे, आर वन को टू से सब्ट्रैक्ट करके इसमें मल्टीप्लाई करके इसमें सब्ट्रैक्ट करेंगे तो आपको जो मिलेगा ये इसी के इक्वल होगा। देखो यहाँ पर बराबर का साइन लगे, ये साइन लगा, मतलब ये इसके क्या है डियर स्टूडेंट्स, आपको बताया गया था ये इसके तुल्य आव्यूह है, तो तुल्य आव्यूह के लिए इक्वल टू नहीं लगेगा, ये साइन लगेगा। तो देखो क्या बनेगा यहाँ पर, ध्यान दो, ये आपका वन था वन रहेगा, ये टू था टू रहेगा, ये थ्री था थ्री रहेगा। अब इसमें जो है टू से मल्टीप्लाई इसमें माइनस करो तो यहाँ कितना आएगा जीरो, और यहाँ फोर फाइव में से माइनस होगा तो बचेगा वन, और थ्री में टू से मल्टीप्लाई किए सिक्स, सेवन में से सिक्स माइनस हो कितना बचा वन बचा। अब देखो यहाँ हो गया थ्री वन और टू, बाकी जो था वो ऐसे का वैसे रह गया। अब सोचो आपको और कहाँ जीरो चाहिए, ध्यान दो आपको और कहाँ जीरो चाहिए, ये जीरो चाहिए और ये जीरो चाहिए, ये तो चाहिए नहीं, ये जीरो चाहिए और ये जीरो। अब इसको जीरो करने के लिए आप क्या करिए, सिंपल सा इस आर थ्री में से are to को सब्ट्रैक्ट कर दो, यहाँ जीरो आ जाएगा। ध्यान दीजिए सभी लोग, देखिए अब क्या करेंगे, ये इक्वल टू डायरेक्ट ऐसे लिखिए, इक्वल टू जब लिखेंगे वन टू थ्री, यहां तो कोई चेंज होगा नहीं, यहां पर भी नहीं होगा, जीरो वन वन। अब आर थ्री में सब्ट्रैक्ट करो, थ्री में से जीरो सब्ट्रैक्ट करो कितना आएगा थ्री, वन में से वन सब्ट्रैक्ट करो जीरो, टू में से वन सब्ट्रैक्ट करो कितना बचेगा वन। आपने किया क्या, यहां मेंशन कर दीजिएगा, आपने क्या किया, आर थ्री में से आर थ्री को चेंज किया है R three minus R two से, आर थ्री में से are to को हमने सब्ट्रैक्ट कर दिया, देखो यहां भी जीरो आ गया। अब एक जीरो हमें और चाहिए, कहाँ ये जीरो मिल जाए बस ये अपर ट्रायंगुलर हो जाएगा। इसके लिए डियर स्टूडेंट्स आर थ्री में से आर वन को सब्ट्रैक्ट करें, लेकिन थ्री से मल्टीप्लाई करके तब सब्ट्रैक्ट कर दे भी हमारा काम बन जाएगा। तो आइए समझ तुल्य होगा कैसे, यहां पर वन टू और थ्री ही रहेगा, यहाँ जीरो वन वन ही रहेगा। अब इसमें से थ्री से मल्टीप्लाई करके इसमें सब्ट्रैक्ट करो, तो थ्री से मल्टीप्लाई करोगे थ्री माइनस थ्री कितना आ जाएगा जीरो, थ्री से मल्टीप्लाई करोगे सिक्स, जीरो में से सिक्स करोगे तो माइनस सिक्स हो जाएगा, थ्री से नाइन, वन में से करोगे तो माइनस एट आ जाएगा। सही है। हम्म, एक काम गड़बड़ हो गया, गड़बड़ ये हो गया डियर स्टूडेंट्स कि अब हमारा एक एलिमेंट फिर से गड़बड़ हो गया, तो होने दो, कोई दिक्कत नहीं है। क्या किया हम लोगों ने, देखो यहां पर हमने आर थ्री को डियर स्टूडेंट्स चेंज किया है। कैसे, आर थ्री को चेंज किया है R three minus three R one करके, थ्री से मल्टीप्लाई करके इसमें हमने इसको क्या किया है, सॉल्व किया है। अब हमें ये चीज देखो, यहां पर भी जीरो चाहिए, तो इसमें सिक्स से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड कर दो, यहां पर भी जीरो आ जाएगा और हमारा काम बन जाएगा। आगे देखो, अगेन क्या करने वाले हैं, यहाँ वन टू थ्री था, ठीक, इस वन टू थ्री को ऐसे आप रहने दीजिए, वन टू थ्री था, इसको वन टू थ्री आप क्या करिए, रहने दीजिए। अब इसमें सिक्स से मल्टीप्लाई करके इसमें जोड़ दीजिए, तो यहाँ देखो सिक्स मल्टीप्लाई करो जीरो, यहाँ जीरो, यहाँ जीरो ही रहेगा, यहाँ वन, यहाँ वन ही रहेगा, सिक्स से मल्टीप्लाई यहाँ जीरो आ जाएगा, यहाँ सिक्स मल्टीप्लाई करो माइनस टू डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर आपको मिल जाएगा। देख पा रहे हैं आप लोग आसानी से, ये आपको मिल जाएगा। तो ये जो मिला आपको, यहाँ आपको क्या किया गया, देखो ध्यान से यहाँ लिख दो, बाई आपने क्या किया है, आ, इधर लिख देता हूँ, नहीं दिखेगा नहीं। आर थ्री को मैंने चेंज किया है R three plus three R two, three नहीं सिक्स are to, छः से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड कर दिया। अब देखो लीडिंग डायगोनल ये है, लीडिंग डायगोनल के नीचे के जो एलिमेंट्स हैं डियर स्टूडेंट्स वो क्या हो चुके हैं, जीरो हो चुके हैं, और ऊपर के एलिमेंट्स आपको साफ साफ बचे हुए नजर आ रहे हैं। तो यही जो है, ये जो मैट्रिक्स आपको मिला है, ये इस मैट्रिक्स का तुल्य मैट्रिक्स है, माने ये इसका क्या है, तुल्य आव्यूह है, तुल्य आव्यूह, लेकिन कैसा है डियर स्टूडेंट्स, अपर ट्रायंगुलर है। कैसा है, अपर ट्रायंगुलर है। ये होती है प्रोसेस इसको करने की। एक एक एलिमेंट को सोच करके करेंगे, एक एक एलिमेंट पे सोचते हुए चलेंगे, तब जाकर के इसको आप सही से सॉल्व कर पाएंगे, नहीं तो प्रॉब्लम क्रिएट होगी। I hope आप लोगों को ये समझ में आ चुका होगा। आइए अभी एक और दो एग्जाम्पल करके आपके साथ डिस्कस करेंगे, और डियर स्टूडेंट्स कुछ क्वेश्चंस भी मैं आपको दूंगा सॉल्व करने के लिए, ठीक है। इसी के बिहाफ पे कुछ क्वेश्चंस दूंगा जिसको आप लोग सॉल्व करिएगा, उसके बाद तब मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको आया या नहीं आया। पहली बार इस चीज को सीख रहे हो तो थोड़ा सा ऑड लगेगा, पहली बार सीख रहे हो इसलिए थोड़ा सा ऑड लगेगा, बट मुझे पूरा भरोसा है कि मैं आपको सिखा दूंगा, मैं आपको सिखा दूंगा, ठीक है। अब देखो ध्यान हमेशा रखना कि जब उच्च त्रिभुजीय आव्यूह बनाना होगा तो रो ऑपरेशन का यूज करना आसान पड़ेगा, और निम्न त्रिभुजीय आव्यूह बनाना होगा तो याद रखिए वहां पर आप लोग कॉलम ऑपरेशन का यूज करना, वो ज्यादा आसान पड़ेगा। आइए एक छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं और मैं आपको सॉल्व करके दिखाता हूं। देखिए एक मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स हमें क्या गिवन है यहां पर मैं राइट करता हूं, ध्यान देना डियर स्टूडेंट्स। मैट्रिक्स हमारे पास गिवन है वन टू और थ्री है, और उसके बाद टू है, फोर है और फाइव है, थ्री है, फाइव है और सिक्स है। इसे क्या करना है डियर स्टूडेंट्स, निम्न त्रिभुजीय आव्यूह, ध्यान देना निम्न त्रिभुजीय आव्यूह ना, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, lower triangular matrix, lower triangular matrix. Lower triangular matrix में इसे हमें क्या करना है, कन्वर्ट करना है। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स क्या होगा, जिसमें ट्रायंगल नीचे बनेगा, जिसमें ट्रायंगल नीचे बनेगा। अच्छा, कोई भी ऑपरेशन आप लगा सकते हो, कोई समस्या, जैसे कि मैंने अभी कहा तो आप एलिमेंट्री रो ऑपरेशन लगाओ, एलिमेंट्री कॉलम, दोनों आसान ही पड़ेगा आपको, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कुछ भी करो आप लोग। तो आइए, इसमें पिछले वाले क्वेश्चन में मैंने एलिमेंट्री रो ऑपरेशन यूज किया था, इसमें एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन यूज कर दे। पहले आप ये समझ लो कि इसे हमें क्या करना है, एलिमेंट, इसे हमें लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स बनाना है। इसका मतलब ये आप देखो ध्यान से, ये आपका लीडिंग डायगोनल है, ध्यान समझ लो। अब इसके जो ऊपर के एलिमेंट्स ये, ये, ये आपको जीरो करने हैं, क्योंकि तभी तो नीचे ट्रायंगल बनेगा। तो आइए हम लोग अपने कार्यक्रम को स्टार्ट करते हैं और कॉलम का यूज करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखो ध्यान से, आप क्या करिए, C2 और C3 को दोनों चेंज कर दो एक ही साथ, कोई दिक्कत नहीं। इसे देखो ध्यान से, मैं C2 को चेंज करूंगा C2 minus two C one से, एंड साथ ही साथ मैं C3 को भी चेंज करूंगा C3 minus three C one से। ऐसा मैं क्यों कर रहा हूं, जब C1 में 2 से मल्टीप्लाई करके यहां सब्ट्रैक्ट करूंगा तो ये जीरो हो जाएगा, और इसमें जब 3 से मल्टीप्लाई करके इसको माइनस करूंगा तो ये जीरो हो जाएगा। बाकी आगे जो होगा वो हम लोग सीख देख लेंगे। आइए देखिए, तो ये जो होगा हमें मिलेगा क्या, इसमें तो कोई चेंज नहीं हो रहा है, वन टू थ्री चेंज कौन कौन हो रहा है, C2 और C3। इसको पढ़ेंगे C2 change into C two minus two C one, इसको पढ़ेंगे C three change into C three minus three C one. अब यहां पर C2 को C1 से यहां देखो दो से मल्टीप्लाई करो तो यहां कितना आएगा, जीरो आएगा। यहां टू से करोगे तो कितना आएगा, फोर, यहां भी कितना आएगा, जीरो, यहां मल्टीप्लाई करोगे सिक्स, फाइव में से माइनस करोगे माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। अब यही इसमें मल्टीप्लाई करके यहां करोगे तो यहां कितना बचेगा, जीरो, थ्री से करोगे सिक्स, यहां बचेगा आपका माइनस वन, थ्री थ्री या नाइन, तो यहां बचेगा आपको माइनस थ्री मिल जाएगा। आपने यहां पर एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन का डियर स्टूडेंट्स क्या कर लिया है, यूज कर लिया है। दो एलिमेंट तो जीरो हो गए, अभी इसको आपको और जीरो बनाना है। अब इसको जीरो बनाने का तरीका क्या होगा डियर स्टूडेंट्स, ये ध्यान दे लीजिए आप लोग। इसमें टू से मल्टीप्लाई करके इसमें ऐड कर दीजिए, जीरो हो जाएगा। उसके बाद फिर जो होगा वो हम लोग देख लेंगे, समझेंगे कैसे क्या करना है हम लोगों को। और कोई रास्ता नजर भी नहीं आ रहा क्योंकि हमें इसको जीरो करना है तो जीरो करने का यही तरीका होगा। तो चलिए कर लेते हैं। अब क्या करेंगे, सी थ्री को चेंज करेंगे, सी थ्री प्लस तो नहीं नहीं ऐसे नहीं काम बनेगा, आप आसान मेथड को यूज करिए। देखो C three change into two C three plus C two, ऐसे कर दीजिए, सॉरी सी वन कर लीजिए, ठीक है। क्या कर लीजिए, सी वन कर लीजिए। तो क्या मिलेगा देखो, यहाँ वन टू थ्री ये चेंज नहीं होगा, zero zero minus one change नहीं होगा। इसको जब करोगे आप, इसको मल्टीप्लाई करना है किससे, टू से, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, प्लस करोगे वन आ जाएगा, यहां करोगे तो जीरो आ जाएगा, यहां मल्टीप्लाई करोगे तो सिक्स आएगा, प्लस थ्री आएगा, तो फिर से आपको माइनस थ्री ही यहां पर मिल जाएगा।
इतना समझ में आया? अब देखो ये जीरो ये जीरो हो गया, अब मेरा एक बचा भैया, वो कौन बचा, ये, इसी को हमें जीरो करना है। लेकिन ये बार बार प्रॉब्लम कर रहा है, अगर मैं इसको जीरो करूंगा तो यहाँ टू आ जाएगा। अब सोचो किसकी सहायता से हम इसको जीरो करें, ऐसा कौन सा दिमाग लगाएं कि ये जीरो हो जाए और ये सब हमारे बिगड़े ना। अब जैसे सी थ्री में से सी वन को मैं सब्ट्रैक्ट तो कर सकता हूँ, लेकिन सी थ्री में से जैसे ही मैं सी वन को सब्ट्रैक्ट करूँगा वैसे ही यहाँ पर मामला गड़बड़ हो जा रहा है। तो हम करें तो क्या करें, सोचो हम करें तो क्या करें। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि अब मुझे एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन का भी यहाँ यूज़ कर लेना चाहिए। अगर इसके पहले वाले क्वेश्चन या इसके पहले ही मैं एलिमेंट्री जो कॉलम का यूज़ कर रहा था तो एलिमेंट्री रो का यूज़ कर लेता तो इसके पहले ही मेरा आंसर आ जाता। तो एक काम करिए डियर स्टूडेंट्स, देखो यहाँ पर आप एक काम करिए, एलिमेंट्री जो है इतना तो किए थे, इतना तो किए ही हुआ, इसी के जस्ट बाद अब एलिमेंट्री रो ऑपरेशन का यूज कर लो। मैंने स्टार्टिंग में आप लोगों से बोला था कि या तो एलिमेंट्री रो ऑपरेशन का यूज करिए तो कॉलम का, लेकिन जब काम बिगड़ रहा हो और दिख रहा होगा कि रो से ही काम चल जाएगा तो एलिमेंट्री रो ऑपरेशन का यूज कर लेते हैं तो हमारे लिए बेटर हो जाता है। तो हमें एलिमेंट्री रो ऑपरेशन का यूज कर लेना चाहिए। कैसे कर लेना चाहिए डियर स्टूडेंट्स, देखो अगर मैं एक काम कर लूं, यहां देखो सब तो यही तो बचा हुआ है, इसको मैं थ्री से मल्टीप्लाई करके इसको इसमें से सब्ट्रैक्ट करा दूं तो यहाँ भी जीरो हो जाएगा और मेरा काम बन जाएगा। इसलिए यहाँ पे रो ऑपरेशन का भी हम लोग यूज कर लेंगे तो हमारे लिए बेटर होगा। तो ध्यान रखिएगा कि जब उसको आप अपर ट्रायंगुलर या लोअर ट्रायंगुलर में आप कर रहे हैं उस केस में एलिमेंट्री रो और कॉलम ऑपरेशन दोनों आप यूज कर सकते हैं, जरूरत पड़ेगी तो। प्रयास यही करना कि केवल एक ही यूज करें, लेकिन अगर आप देख रहे हैं कि रो का यूज करने से जल्दी आ जाएगा तो आप उसको यूज कर सकते हैं, वो धीरे धीरे प्रैक्टिस करते करते आपको आ जाएगा। हाँ, अभी जब मैं आपको इनवर्स निकालना सिखाऊंगा, व्युत्क्रम निकालना सिखाऊंगा, तो वहां कंडीशन होती है कि वहां पर या तो एलिमेंट्री रो ऑपरेशन लगता है या तो कॉलम, वहां दोनों नहीं लगाया जाता है। ठीक है, आइए चलते हैं यहां। अब मैं क्या करूं, देखो ध्यान से, यहां मैं एक काम करूंगा कि जो मेरा are to है इसको मैं चेंज करूंगा किससे, three R two minus R three, ये मैं करूंगा यहां पर। तो देखो क्या होगा, ये इसके तुल्य होगा, इसमें तो कोई चेंज होगा नहीं dear students. Are to change होना है, इसको टू से मल्टीप्लाई करो तो कितना, थ्री से तो सिक्स हो गया, इसको माइनस करो, सिक्स में से थ्री माइनस हुआ कितना बचा थ्री। अब इसको थ्री से मल्टीप्लाई करोगे जीरो आएगा, ये इसमें सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये प्लस वन हो जाएगा, इसको थ्री से मल्टीप्लाई करोगे minus three, minus three subtract करोगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ जीरो आ जाएगा। इसमें तो कोई चेंज हुआ नहीं है, माइनस वन और माइनस थ्री, तो यही डियर स्टूडेंट्स आपका क्या होगा answer, one three three zero one minus one zero zero minus one. ये डियर स्टूडेंट्स आपका कितना क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। और आप देख पा रहे होंगे कि ये यहाँ पर जो मैट्रिक्स आपको प्राप्त हुआ है दो ही स्टेप में सॉल्व हो गया, और ये जो मैट्रिक्स है, ये जो आप व्यू है, ये लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में कन्वर्ट हो चुका है। आइए एक छोटा सा क्वेश्चन मैं आपको और सॉल्व करके दिखाता हूं, उसके बाद फिर मैं आपको कुछ क्वेश्चंस दूंगा टास्क के फॉर्म में, और अपर दिए गए मैट्रिक्स को अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स और लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में आपको बदलना आ जाएगा। फिर आप लोग किसी प्रकार के क्वेश्चंस को इसको सॉल्व कर लेंगे। थोड़ी सी प्रैक्टिस, थोड़ा सा आपको अजीब सा लग रहा होगा, लेकिन करना तो पड़ेगा ही। आइए एक छोटा सा प्यारा सा एग्जाम्पल और लेते हैं और उसको भी हम लोग क्या करते हैं, चेंज करते हैं, ठीक है। अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स या लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स जहां भी चेंज करना होगा। आइए देखिए एक मैट्रिक्स हमें गिवन है डियर स्टूडेंट्स यहाँ पर one two three three four eight three ten four, okay, ये है हमारे पास। इसको हम अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में चेंज करेंगे। किसमें? अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में इसको हम चेंज करेंगे, ठीक। आइए देखिए, चलिए इसमें एलिमेंट्री रो ऑपरेशन का मैं यूज कर देता हूं, क्योंकि प्रीवियस क्वेश्चन में हमने कॉलम का यूज किया, इसमें रो का कर लेते हैं, ठीक है। आइए समझिए, तो अपर ट्रायंगुलर बनाना है, ये इसका लीडिंग डायगोनल हो गया, ये सब हमें जीरो चाहिए। चलो सबसे पहले इसको जीरो करते हैं, फिर इसको जीरो करते हैं। एक काम करते हैं, एक साथ ही कर लेते हैं। देखो ध्यान से, are to को मैं चेंज करूंगा कैसे, R two minus two R one, means R one को टू से मल्टीप्लाई करेंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। एंड साथ ही साथ दूसरा काम करेंगे, आर थ्री को चेंज करेंगे R three minus three R one. मैंने कॉलम का यूज करने के लिए बोला, इसके पहले नहीं, इसके पहले कॉलम के इसमें रो कर लेते हैं, ठीक है। तो ये आपको क्या मिलेगा, देखो इसमें तो कोई चेंज हुआ नहीं फर्स्ट रो में, तो वन थ्री थ्री लिख दिया गया, are to change हुआ, इसमें से टू मल्टीप्लाई करके सब्ट्रैक्ट करो, तो टू से मल्टीप्लाई करोगे टू, टू माइनस टू कितना आएगा जीरो, यहाँ टू करोगे तो थ्री टू या सिक्स माइनस सिक्स, फोर में से माइनस करोगे तो माइनस टू आएगा, यहाँ नाइन टेन में से माइनस करोगे तो कितना आएगा, नहीं नहीं कितना मल्टीप्लाई कर रहे हो टू ना, तो सिक्स माइनस करोगे जब इसमें से टेन में से, तो आपको कितना मिलेगा, फोर मिलेगा। इतना समझ में आया सबको। अब इसमें क्या करना है, इसमें थ्री से मल्टीप्लाई करके इसमें सब्ट्रैक्ट करना, थ्री से करोगे थ्री होगा, थ्री में से थ्री माइनस करोगे जीरो आ जाएगा, और यहाँ जब करोगे तो थ्री करोगे तो एट में से सिक्स माइनस होगा तो यहाँ टू बचेगा। और उसके बाद फिर डियर स्टूडेंट्स आप इसको करोगे, ये देखो थ्री से, तो थ्री टू जा सिक्स, फोर में से करोगे तो कितना आ जाएगा, माइनस टू आ जाएगा। इतना काम हो गया। अब देखो यही एक एलिमेंट और जीरो होने से बचा है, तो कितना आसान है। देखो आर थ्री में are to को ऐड कर दो, ये भी जीरो हो जाएगा। देखो अब की बार क्या कर दो, यहां बगल में लिख दो, मैं क्या करूंगा, आर थ्री को चेंज करूंगा कैसे, R three plus R two, R three में are to को क्या कर दूंगा, ऐड कर दूंगा, तो ये जो आपको मिलेगा वो कितना आएगा, वन जीरो जीरो।
ठीक, यहाँ थ्री माइनस टू थ्री और फोर, ये अब इसको इसमें ऐड करोगे तो जीरो आ जाएगा, इसको इसमें ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। अब देखिए ये जो मिला आपको ये क्या मिल गया, अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स तो ही मिल गया। तो ये जो हमारा मैट्रिक्स गिवन था, ध्यान दो, ये जो हमारा मैट्रिक्स, ये जो आव्यूह हमको गिवन था डियर स्टूडेंट्स, ये अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में चेंज हो गया। किसका यूज किया हम लोगों ने, एलिमेंट्री रो ऑपरेशन का यूज करते ही हमारा ये क्वेश्चन सॉल्व हो गया। तो डियर स्टूडेंट्स हमने आपको थ्री क्वेश्चन सॉल्व कराए, एक में एलिमेंट्री रो ऑपरेशन का यूज किया गया, एक में एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन का यूज किया गया, और उसके बाद एक क्वेश्चन ऐसे थे एलिमेंट्री रो और कॉलम दोनों ऑपरेशन का यूज किया गया। तो जितने भी मेथड्स हो सकते हैं वो सब मैंने आपको बता दिया है। अब आइए थोड़ा सा बात करते हैं आज के टास्क की। आज के टास्क में आपको दो क्वेश्चन देंगे, जिसमें से एक आप लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में कन्वर्ट करिएगा और एक को आप अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में कन्वर्ट करिएगा, और आप मुझे बताइएगा कि आप लोगों ने इसको कर लिया, आपको समझ में आ गया या नहीं समझ में आया। नहीं आया होगा तो फिर हम आपके साथ और दो दो क्वेश्चन दे देते हैं, ठीक है। आइए देखिए, पहले इन दोनों को अपर ट्रायंगुलर में चेंज करना है। अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, ये अभी जो दे रहे हैं, इन दोनों क्वेश्चन को अपर ट्रायंगुलर में चेंज करना है। सार्थक की बुक का क्वेश्चन है डियर स्टूडेंट्स ये one two three two four five three five six, ये पहला है। एक और देख लीजिए, zero one three one two one two three one, ये, ये दूसरा आप भी हुआ। इसको अपर ट्रायंगुलर मतलब उच्च त्रिभुजीय आव्यूह, ठीक, इसमें आपको कन्वर्ट करना है। फिर और देखिए लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, निम्न त्रिभुजीय आव्यूह जिसको आप कहोगे, निम्न त्रिभुजीय आव्यूह। फर्स्ट इसमें है one two three three eight six eight है ये, और फोर टेन एट। सेकेंड है हमारे पास three minus nine minus five, ठीक, उसके बाद minus four one three minus five four और वन, ये है आपका। ये दो क्वेश्चन है, दोनों में दो दो पार्ट हैं। एक में आपको दिए गए मैट्रिक्स को अपर ट्रायंगुलर में चेंज करना है, एक में आपको दिए गए मैट्रिक्स को लोअर ट्रायंगुलर में चेंज करना है। और अच्छे से आप लोग ये समझ ही चुके हैं कि अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स क्या होता है, लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स क्या होता है, कैसे हम अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में चेंज करते हैं, कैसे लोअर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स में यूज करते हैं। जो आपको आसान लगेगा, एलिमेंट्री रो ऑपरेशन आसान लगेगा तो एलिमेंट्री रो ऑपरेशन का यूज कर लीजिएगा। एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन अगर आपको आसान लगे तो आप एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन का यूज कर लीजिएगा। जो आपको आसान लगेगा उस मेथड से आप लोग आराम से अपने मन से सॉल्व कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। हाँ, ध्यान रखिएगा, सॉल्व करने के बाद मुझे कमेंट सेक्शन में ये जरूर बताइएगा कि आपका आंसर आया या नहीं आया। ठीक है, आपका आंसर आया या नहीं। एक काम करते हैं, मैं आप लोगों को आंसर दे देता हूं, आंसर मैं आप लोगों को बता देता हूं, ठीक है, जिससे आप लोगों को चेक करने में आसानी होगी। देखिए आंसर यहाँ मैं लिख देता हूँ। आंसर जो है वो फर्स्ट का फर्स्ट, फर्स्ट वाले क्वेश्चन का फर्स्ट का जो आंसर होगा वो कितना आएगा देख लीजिए, one zero zero two minus one zero three minus three और माइनस वन, ये फर्स्ट के फर्स्ट का है। और फर्स्ट का सेकंड वाला देख लीजिए आप, फर्स्ट का सेकंड है one zero zero two one zero three two और टू, ये हो गया। ठीक है, अब उसके बाद सेकंड देखिए, सेकंड का फर्स्ट आप देखिए, सेकंड के फर्स्ट का आंसर जो आएगा वो आएगा one two three zero two minus three और जीरो जीरो वन, ये सेकेंड का फर्स्ट का आंसर आएगा। सेकेंड का सेकेंड का आंसर देख लीजिए आप लोग, इसका आएगा dear students minus eleven eleven minus five zero minus eleven three zero zero one, ये आपका हो जाएगा। तो मैंने यहाँ पर आंसर भी कर दिया है, आप लोग सॉल्व करिएगा। सॉल्व करके मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपका डियर स्टूडेंट्स यही आंसर आया या सॉल्व करने में अगर किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम होगी। देखो इसको जब फर्स्ट टाइम स्टूडेंट्स करते हैं तो उनको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं, कुछ कंफ्यूजन टाइप का उनको रहता है, मैं वो समझ सकता हूँ, लेकिन मैंने आपको इतना अच्छे समझाया, ज़्यादा कुछ रहेगा नहीं। अगर प्रॉब्लम रहेगी तो मैं किसी लेक्चर में और इसके बारे में डिस्कस कर दूंगा। वैसे अभी यही काम अभी आप और करने वाले हैं। मैंने आपको बताया कि elementary row operation, elementary column operation के दो तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं, एक ये आता है और एक होता है प्रतिलोम निकालने वाला। जैसे एक इनवर्स निकालने वाला फार्मूला तो आप लोग ये पढ़े हैं, A inverse equal to adjoint upon mod A होता है, ये तो था ही। इस मेथड का नहीं, इस मेथड का यूज नहीं करना हमको। ये जो मेथड है, ध्यान देना ना, ये जो मेथड है इसका हमें यूज यहां पर नहीं करना है। हमें क्या करना है, यहाँ पर एलिमेंट्री रो ऑपरेशन या एलिमेंट्री कॉलम ऑपरेशन का यूज करके इसको सॉल्व करना है, वो मैं आपको सिखाऊंगा। तो ये आपको नहीं यूज करना है, तो उसको हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। तो दो एप्लीकेशन है, फर्स्ट आप लोगों ने सीख लिया, सेकंड हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में सीखेंगे डियर स्टूडेंट्स। आशा करते हैं आप लोगों को लेक्चर पसंद आया होगा और जो भी टॉपिक मैंने आप लोगों को समझाया है ये बेहतरीन तरीके से आपको समझ में भी आया होगा। तो आज के इस लेक्चर को यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए।